हेलो स्ट्टोइंट्स, हम क्युविक पॉइनोम्यल के से जनने को क्या करते हैं, डिविजिजन में करते हैं फिर उसके बाद करते हैं क्यूंड टीकवेशन को तो हम यहां पर बिद्दम करेंगे को यहां पर कोश्चन हमने लिया है, जैसे आप जानते general equation क्या होता है? cubic polynomial का axq, bx square, cx plus d ayanocratic polynomial क्या होता है? general equation ax square, bx plus c linear equation का होता है ax plus b के form में हम यहां पे generally first factor जो होता है cubic polynomial का x equal to minus 1, minus 2, minus 3 1, 2, 3 पे आपको मिल जाएगा तो पहले हम क्या करेंगे? यह value पूट करके देखेंगे इस equation में अगर 0 आता है तो पहला factor मैं मिल जाएगा पहले क्या करें हम 1 रखते हैं तो 1 पे मेरा factor नहीं आएगा 0 नहीं आएगा अगर हम 2 रखते हैं तो 2 रखेंगे तो क्या होगा दोगा क्यूब 8 हो जाएगा फिर 3 इंटू 2 का स्कॉार यानि कितना हो जाएगा 12 हो जाएगा फुलस 12 हो गया 12 प्लस 8 20 हो गया फिर यहां पर दोग रखेंगे तो कितना होगा 620 12-12-8-20 तो यह 0 आ जाएगा कितने पर 0 आया स्कॉत्यां सब्सक्राइग का इसको इसका हो गया सुन्च हो गया जीडा करते हैं तो वह इसको लींट एक के quadratic equation है तो किसी भी linear को quadratic equation के साथ हम multiply करते हैं तो क्या आएगा cubic equation यहाँ पर क्या है यह रहा है तो हमें एक factor तो मिलके x-2 अब हमें दो factor और find करने तो दो factor के लिए क्या करेंगे हम इस equation से compare करेंगे इसको तो हमें यहाँ पर हमेशा याद रखना है कि x q का जो factor आएगा x q जो आएंगे इस टर्म में एक ही तरीके से आ सकता फिर यह जो constant है यह भी एक ही तरीके से आएगा तो हम यहाँ पर find करते हैं जैसे हमें क्या लाना x q लाना x q को coefficient क्या वहन है तो यह x को कितने x स्क्वार्ट से मल्ली प्लाई करें कि one x q आ जाए यानि एक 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 जब पर वन वहना चाहिए तब यह x q आ जाएगा तो एक मेरा क्या मिल गया वर मिल गया अब ऐसी आई यह constant के लिए constant क्या भी एक ही method है constant find करने के इसका constant क्या है माइनस टू इसका constant है सी तो माइनस दो को सी से मल्ली प्लाई करें कि माइनस आठ आ जाए तो माइनस दो को कितने से मल्ली प्लाई करेंगे कि माइनस आठ आ जाए तो इसको कितने से मल्ली प्लाई करेंगे चार से क्या लिख सकते हैं, minus 2 into c equal to minus 8 तो c equal to कितना आ जाएगा, 4 हमें a मिल गया, c मिल गया अब क्या निकालना हमें, b निकालने हैं तो b निकालने के लिए आप क्या गरें x square का coefficient या x का coefficient को क्या गरें compare करें तो अगर हम x square का coefficient compare करते हैं तो क्या हो जाएगा X-square को रखेशन यहाँ से भिया सकता है 6-6 और फिर टूको इसे में करेंगे यह भी याजाएगए square के form में-2 स 20 स्कृइर सख्वास करने किया है 3 ? एकसे स्क।र यह Two को चाहेगा बी-2 इसका कोफिसेट क्या भी-2 है यहां पर आया हुआ था है यहनि थी फों स्वां पर रहे थीतना था मेरा प्राइब सब्सक हो जाएगा सिघ्रीच 스क्वेहसन को 15 था मेरा 4 आया था तो यह quadratic equation आ गिया पहला फेक्टर तो में मिल चुका है x-2 अब इसको हम solve कर लेंगे middle term से तो 4 का फेक्टर ऐसा करें कि 5 आ जाए तो 4 into 1 तो 4 x plus x plus यह वाला 4 इसको फेक्टर करेंगे तो पहला फेक्टर यह आ जाएगा इसमें से common लेंगे तो क्या होगा एक फेक्टर दूसरा x plus 4 और तीसा क्या आ जाएगा x plus 1 तो student आप कुछे समझ में आया होगा चलिए एक दूसरा एक example लेगे हम बताते आपको दूसरा example है x cube plus 4 x square minus 11 x minus 60 तो पहले तो इसको क्या करेंगे हम जीरो करेंगे एक्स की value इसमें से कोई सा भी डालिए चेक करेंगे जीरो आता या नहीं तो क्या करें हम x equal to minus 1 डालिए तो minus 1 का cube कितना होगा minus 1 फिए हो जाएगा minus 1 का square into 4 यानि 4 फिए कितना हो जाएगा minus 11 into minus 1 कितना हो जाएगा 11 minus 30 इस पर 0 नहीं आ रहा है माइनस 2 रखेंगे माइनस 2 रखेंगे तो क्या आ जाएगा minus 2 का cube minus 8 फिर minus 2 का square into 4 कितना हो जाएगा 16 तो का square 4 into 4 16 यह और अली हम निकाल दें फिर minus 11 into minus 2 यानि 22 माइनस 30 तो यह मेरा क्या आ जाएगा 30 minus 30 0 यानि x equal to minus 2 पे क्या आ रहा है मेरा 0 आ रहा है xq plus 4x square minus 11x minus 60 equal to 0 तो हम जानते हैं xq लाने के एक वे एक ही तरीके से xq आ सकता है और constant में मेरा क्या आ सकता है एक ही तरीके से तो पहले तो क्या करें पहला फेक्टर में मिल चुका है एक्स पॉलस टू अब हमें एक्स की उलाना अब इसका कोफिशेंट देखें एक है तो ये वाले एक्स को कितने एक्स स्क्वार से मलिप्लाई करें कि एक्स की बाजाए तो समझ गये यहां पर एक ओल्ट वन होता तो में राजाता लानी क्या हो जाएगा एक्स पॉल्ट वन होगा तो एक्स स्कॉयर में प्लस दी एक्स प्लस सी स्टुएंट आप इस पर बार बार प्रक्टिस करेंगे तो इतने लिखने की जोगत नहीं है हम आपको बता रहा है, इसे लिखना पर रहा है, तो equal to क्या आ जाएगा मेरा, 1 आ जाएगा, अब हमें क्या देखना है, constant लाने के लिए भी एक तरीक है, तो इसका constant क्या है, 2, इसका constant क्या है, c, equal to क्या लाना है, हमें, इसलाना है, तो 2 को कितने से मली प्राइक करेंगी, माइनस 30 आ जाए, या पैसे लिख सकते हैं, 2, c, इधर का constant हो गया, इधर का constant क्या है, माइनस 30, तो c, equal to कितना आ जाएगा, माइनस 15 आ जाएगा, c, भी मिल गया, अब हमें b निकान लें, ये वाले b, तो b के लिए आप क्या करें, x स्कॉार का गुनांग, या x के गुनांग को क्या करें, इधर से compare करें, तो हम क्या कर रहे हैं, x स्कॉार के गुनांग को compare कर रहे हैं, तो x स्कॉार मेरा कैसे कैसे आ सकता है, जब 2 को a x स्कॉार से करेंगी, मर् लिपटाइ तभी आ सकता है या एक्स को कि भी एक्स से करेंगे तभी मेरा क्या आयंग एक्सरच को पहले इसको करेंगे तो क्या हो जाओगा transferudevax2 with a inspire 과 but must get कि भी एक्स Gucci एक्स को इसमें करेंगे तो य्दर तो इधर क्या एक स्कॉार फोर एक से स्कॉार है तो एक से स्कॉार का टर्म तो यहां कर जाएगा अगर कॉमल लेते तो क्या होगा तो यह पॉलस बी अगर आप दो तीन नमर प्रैक्टिस करेंगे तो यह लिखना भी नहीं परेगा आपको और अली कोश्चन स्वाल हो तो एक से स्कॉार तो गैंशील हो जागए यहां से तो इसका अक कॉपीशन क्या एक का वैलू हम वन निकाल चुके हैं तो यह क्या हो जाता है तो पहलास बीइक को कितना lap variety कि तो क्या मिल चुका ओल इलए मिल चुका एक यह नालेंगे दो ही मिल चुका है तुम यहां से कवाड़ेटिक पोरिनइम्यल बना लेंगे पहला फैक्टर तो मिल चुका है हमें है एक्स प्लस टू है प्रीर टू है पहला पिर आम इसको क्या लिखेंगे यह मेरा गोन आ सब्सक्राइब करने के लिए क्या करेंगे मीडिल ट्रॉम का यूज कर सकते हैं अब हमें यहां बर टू लाना तो फिप्टीन को क्या करें हम 53015 को फाइब में 3 जाएंगे तो क्या बचेंगे तो इसो कैसे हम कर सकते हैं एक स्कुरॉर प्लस कि 5 x-3x-15 यह हो गया जूंग कैसे लिख सकते हैं x plus 2 यह वाला फेक्टर इसको इसका अगर कमण लेंगे तो क्या आएगा x plus 5 आजाएगा फिर यहां से क्या आजाएगा x minus 3 तो यह आपके तीन क्या होगे फेक्टर होगे अगर 0 निकालने के लिए कहता है तो क्या करेंगे हम x equal to minus 2 हो जाएगा x equal to minus 5 हो जाएगा x equal to 3 हो जाएगा तो इस्टुएट आपको यहां पर समझ में आया होगा कि हमने क्यूबिक पॉरिनोमियल को कैसे फाइंड कर सकते हैं उसके zeros और फेक्टर तो पहले आपको क्या करना है क्यूबिक पॉरिनोमियल के पहले जीरो आप फाइंड करेंगे कैसे करेंगे यह बैलू डाल गए जिनली इस बैलू पर पहला मेरा फेक्टर आ जाएगा तो पहले एक्स इसका जीरो आगी है भाइलू तो एक्स उकल टू जीरो पहले इसके जीरो हो गए इसका फेक्टर क्या हो जाएगा एक्स माइनस टू क्या करेंगे एक्स माइनस टू क्या क्या करेंगे इसको क्वाडिटी क्वाडिटी एक्वेशन से मलिप्राइग करेंगे तब मेरा क्या क्या खायेगा तो क्या करें हम मैं एक क्यूता निकानने का त designers कहाई टğरिका है मैं क्वूस्टेंट को फाइंड करने का थृक है सब्सक्राइब एकसप्ध स्कॉाइब से करेंगे तो एकसप्ध आज आएगा इसप एकी तरीका होगा तो यह से फिर आप फिर बी निकाल ली हैं बी निकालने के लिए दो तरीका होगा आप एक्स स्क्वार का कोफिशियन कंपेर करें या एक्स कोफिशियन कंपेर करें तो हमने यहां पर बी निकालने के लिए क्या क्या है एक्स स्क्वार का कोफिशियन कंपेर क्या है तो इधर एक्स स्क्वार कैसे से आ जाएक फिर ये जो है मेरा फेक्टर पहला से एकस माइनस टू दूसरा फेक्टर क्या हो जाएगा एक बैलू डाल दी एकसवार फिर बैलू कितना डालेते हैं 555 एकस आगया फिर सी का वैलू फोर इसको मीडिल टंसे फेक्टर कर लिए तो मेरा यह आ गिए तो आप दो- चार question practice करेंगे तो within one minute के अंदर ये question बन सकता है और टाइम बचा सकते हैं तो दोस्तों आपको यह अच्छा लगाओ तो वीडियो सेर करें अब कुछ doubt हो तो comment में लिखके बताएं